इस्रो एक ऐसा और्गिनाजेशन जो दुनिया के सामने एक अलग पहचान बना रहा है कम लागत में मिसंस को अंजाम देने में इस्रो मास्टर है अगर आपको इस्रो के बारे में डिटेल में जानना है तो आप मेरे प्रिवेस वीडियो को देख सकते हैं अगर आप अभी टेंथ में हैं और इस्रो में सैंटिस्ट बनना आपका ड्रीम है तो आपको मैट्स फिजिक्स में स्ट्रॉंग होना पड़ेगा और इसलिए आपको टूवेल्थ फिजिक्स केमेस्ट्री मैट्स से करना होगा PCA में 12 करने के बाद इसरो जोएन करने के लिए आपके पास दो रास्ते है First, IIST से बीट टेक करके And my recording यही आपका first priority होना चाहिए IIST में admission पाने के लिए आपको GEE Mains के साथ-साथ Advance भी अच्छे rank से clear करना होगा इस institute का importance इसलिए भी बढ़ जाता है क्यूंकि यह purely government body होने के साथ-साथ यह ISRO के अंडर में function करता है इस institute का एक और खास बात यह है कि इसमें admission लेने के बाद अगर आप सभी semester में greater than equal to 7.5 CGPA को maintain रखते हैं तो आपको वहाँ पढ़ने के लिए कोई भी फी नहीं देना होगा एक और बात आप ज़रूर याद रखे के अगर आपको ISRO जवैन करना है तभी इस institute में admisal ले क्यूंकि अगर ISRO इस institute से आपको hire करता है तो minimum 3 years आपको ISRO में काम करना पड़ेगा और यही चीज उन लोगों के लिए beneficial हो जाता है जो ISRO को जवैन करना चाहते है क्योंकि यही से आपका ISRO में direct job लग सकता है दूसरा option उन लोगों के लिए है जो किसी वज़ा से IIST में admission नहीं ले पाए और दूसरा option यह है कि आपको कोई अच्छे college से B.Tech करना होगा और B.Tech भी या तो mechanical में या electronics में या फिर computer science लेकर ही करना होगा B.Tech करने के बाद आपको ISRO दवारा conduct किये जाने वाला interest exam ICRB को clear करना होगा and after that you have to go for interview salary depend करता है आपकी grade और experience पे हाला कि ISRO के top level के scientist का भी salary private job से compare करे तो बहुत कम है लेकिन आपको society से जो respect मिलेगा it's magnificent लोग आपकी तरफ काफी respect के नजर से देखेंगे और यही feeling private job से मिलने वाले salary से कई गुना जादा है ISRO के scientist का minimum salary 55,000 पर मन्त से start होता है और वही senior और experience level के scientist का salary एक लाग से देड़ लाग पर मन्त के बीच में है दोस्तो मेरा एक suggestion है कि आप खुद तो hard work करे ही लेकिन कोई senior के guidance में जरूर रहे ताके आगे चलकर आप कोई glut decision ना ले तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर इससे आपको कुछ help मिला हो तो वीडियो को like करे और हमारे channel को subscribe करें करें दोग है